दोस्तों, इस वर्ष की जो होली है बेहद ही खास और बेहद ही सुंदर है। क्यों बेहद ही खास बेहद ही सुंदर है, इसके पीछे का मैं कारण बताता हूं। क्योंकि दोस्तों 24 मार्च को holika dahan, 25 मार्च को रंग उत्सव मनाएंगे और इस वर्ष बहुत बड़ा चंद्र ग्रहण है। और भैया जब चंद्र ग्रहण लगता है तो होली का प्रभाव और भी बढ़ जाता है। जो लोग साधक हैं, जैसे कि तंत्र क्रिया जानते हैं, जो लोग जैसे मंत्र सिद्ध करना चाहते हैं, या फिर जो लोग जैसे कि अध्यात्म क्षेत्र से जुड़े हैं, उनके लिए चंद्र ग्रहण बहुत ही ज्यादा इस वर्ष शुभ रहेगा। 2024 में तो होली के दिन दोस्तों चंद्र ग्रहण है और चंद्र ग्रहण के समय अगर कोई भी क्रिया करते हैं, कोई भी उपाय को अपनाते हैं या फिर कोई भी जो क्रिया होती है उसे अगर आप अपने जीवन में फॉलो करते हैं तो आपको जरूर लाभ मिलेगा। चाहे धन आकर्षित करने के लिए हम वीडियो में जो उपाय बता रहे हैं वो उपाय करें, चाहे दोस्तों आप जो है धन खींचने वाले यंत्र को भी इस दिन सिद्ध कर सकते हैं, मंत्र को सिद्ध कर सकते हैं। वीडियो में अच्छी से अच्छी जानकारी बताया हूं तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए, ध्यान से सुनिए, आपको समझ में आएगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। होली का त्योहार जश्न का त्योहार होता है, इसलिए इस दिन विशेष रूप से खान पान, नृत्य, गायन ये सब किया जाता है। दोस्तों, होली का महत्व हमारे जीवन के हर पहलू में ये हमें ये महसूस कराता है, क्योंकि इस दिन हम अपने मतभेदों को भूल जाते हैं और त्योहार की खुशी को साझा करते हैं, एक दूसरे को गले लगाते हैं। दोस्तों, भारत में होली का त्योहार सभी के जीवन में बहुत सारी खुशियां, ये सब खुशियों का रंग भरने का काम करता है, लोगों के जीवन को रंगीन बनाने का काम करता है। दोस्तों, आम तौर पर जो होली का त्योहार है इससे रंग महोत्सव भी कहा जाता है। यह लोगों के बीच में एकता का प्यार लाता है, इसे प्यार का त्योहार भी कहा जाता है। दोस्तों, होली के दिन कुछ ऐसे कार्य जिन्हें नहीं करना चाहिए इस वीडियो में बताऊंगा और आज इस वीडियो में होली की राख के जबरदस्त 10 गुप्त एवं चमत्कारिक प्रयोग बताऊंगा, जो प्रयोग जानने के बाद आप भी होली की राख को अपने घर में रखना शुरू कर देंगे। दोस्तों, भारत के कई प्रदेशों में होली कास्ट के शुरू होने पर एक पेड़ की शाखा काट करके उस पर रंग बिरंगे कपड़े के टुकड़े बांधे जाते हैं कई प्रदेशों में, और उस शाखा को जमीन में गाड़ करके उसके नीचे मदमस्त होकर के लोग गाते हैं, बजाते हैं, होली उत्सव का पर्व मनाते हैं। मैं आप सभी लोगों को बताना चाहूंगा, जिस प्रकार दीपावली में दीपों की उष्णता से, तेल की गंध से चतुर्मास के संचित जो कीटाणु होते हैं ये सब नष्ट हो जाते हैं, उसी प्रकार शीतकाल में संचित कीटाणु होली की जलती अग्नि के प्रभाव से नष्ट हो जाते हैं, गुलाल आदि की गंध से नष्ट हो जाते हैं। गाते हैं हम, हंसते हैं तेज आवाज में। होली के दिन हम जब गान बजान करते हैं तो गले का व्यायाम भी होता है।
दोस्तों, आइए इस वीडियो में जानते हैं कि होली की राख के कौन-कौन से प्रयोग किए जाते हैं। मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, होली की राख का प्रयोग बताने के बाद यकीन मानिए आप भी होली की राख को रखना शुरू कर देंगे और ये फिर कोई साधारण राख नहीं है, ऐसा माना जाता है। होलिका माता को ब्रह्मदेव का आशीर्वाद प्राप्त था। होली चाहे तो किसी को भी भस्म कर सकती थी। अगर आप चाहे तो होली की राख को अपने घर में रखते हैं तो ये बड़ी से बड़ी आपके घर में किसी भी प्रकार की नकारात्मक शक्ति हो उसे भस्म करने का काम करेगी। आइए इस समय आप लोगों को 10 गुप्त एवं चमत्कारिक प्रयोग बता दूं। इससे पहले आप सभी लोगों से निवेदन करना चाहूंगा, वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक जरूर करना और इस वीडियो को अपने फायदे के लिए पूरा जरूर देखना, क्योंकि दोस्तों अधूरा ज्ञान हमेशा खतरनाक साबित होता है। मन में कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में बिल्कुल ही पूछे, आपकी मदद की जाएगी। Prachin Jankari एक यूट्यूब चैनल नहीं बल्कि आप सभी दर्शकों का परिवार है। तो दोस्तों, यदि कोई व्यक्ति निरंतर बीमार रहता है और काफी दवा कराने के बावजूद भी रोग में कोई लाभ नहीं हो रहा है तो होली दहन के समय देसी घी, 2 लौंग, 1 बताशा, 1 पान का पत्ता, इन सभी वस्तु को होली जलाने वाली आग में डाल देना है और अगले दिन होली की राख को रोगी के शरीर पे आपको लगाना है। तत्पश्चात गर्म जल से स्नान कराना है। तो इस उपाय से रोगी शीघ्र ही स्वस्थ हो जाएगा। कोई व्यक्ति अभिचारी कर्म करता है, जैसे आपके ऊपर टोना जादू करता है, मारण है, विद्वषण है, उच्चाटन है, सम्मोहन है, वशीकरण है, इसे तांत्रिक क्रिया कहा जाता है। तो अगर कोई व्यक्ति आपके ऊपर में तांत्रिक क्रिया करता है तो आपको करना क्या है? होली दहन के समय में देसी में 2 लौंग, 1 बताशा, 1 पान का पत्ता, इन सही वस्तु को होली की आग में डालना है और बोलना है कि हमारी ये समस्या दूर हो जाए, जैसे टोना है ये दूर हो जाए, इस प्रकार से प्रार्थना करनी है। इसके बाद प्रातःकाल सुबह आपको होली की राख को लाना है और इसे पूरे शरीर पे आपको लगा लेना है और गर्म जल से आपको स्नान करना है। तत्काल आप देखेंगे आपके ऊपर में किया तंत्र विकार, टोना, जादू, भूत प्रेत, ये सब भस्म हो जाएंगे और आप स्वस्थ हो जाएंगे। यदि किसी माता बहन का पति दूसरी महिला के संपर्क में रहता है तो आप होली पर उपरोक्त सामग्री, जैसे अभी हमने आप लोगों को ऊपर जो सामग्री बताई है, उपरोक्त सामग्री आपको लेनी है और 7 बार होली की जलती आग की आपको परिक्रमा करनी है। परिक्रमा करते समय एक गोमती चक्र अपने पति का नाम लेकर के आपको आग में डाल देना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो अगर आपका पति किसी दूसरी महिला के संपर्क में है वो बिल्कुल ही वापस आ जाएंगे, उनके संपर्क को छोड़ देंगे।
यदि आपको ऐसा प्रतीत होता है कि किसी ने आपके ऊपर तांत्रिक प्रयोग करवा दिया है तो आप holika dahan के समय देसी घी में 2 लौंग, 1 बताशा, 1 पान का पत्ता, थोड़ी सी मिश्री, इन सभी वस्तु को होली जलने वाली आग में डाल देना है। अगले दिन होली की राख को चांदी के ताबीज में भर करके गले में धारण कर लेना है, तो तांत्रिक प्रभाव बिल्कुल ही निष्क्रिय हो जाएगा। यदि कोई व्यक्ति आपका लिया हुआ धन वापस नहीं कर रहा है तो आप होली जलने वाले स्थान पर, जहां पे होली जलाई जाती है, उस स्थान पर अनार की लकड़ी से उस व्यक्ति का नाम लिखना है। किसमें लिखना है? भोजपत्र में लिखना है और होलिका माता से अपना धन वापसी का निवेदन करते हुए उस नाम पे थोड़ा सा गुलाल उस पे छिड़कने के बाद आपको होली की आग में डाल देना है। बिल्कुल ही आपका धन वापस मिल जाएगा। दोस्तों, यदि आप किसी से शत्रुता समाप्त करना चाहते हैं तो holika dahan के अगले दिन उसी स्थान पर रात्रि 12 बजे जाकर होली जलने वाले स्थान पर अनार की लकड़ी से भोजपत्र पर उस व्यक्ति का नाम लिखना है। फिर उसे बाएं हाथ से मिटा देना है। उस स्थान की थोड़ी सी राख लाना है और अगले दिन उस व्यक्ति के सिर पर उस राख को डाल देना है। तो ऐसा करते हैं तो व्यक्ति आपके प्रति शत्रुता का जो भाव रखता है, दुश्मनी का भाव रखते हैं, वह समाप्त हो जाएगा। और भी इसके जबरदस्त चमत्कारिक एवं गुप्त प्रयोग बताऊंगा। वीडियो को आधे बीच में छोड़ करके नहीं जाना है। यह वीडियो 10 मिनट की बनने वाली है। 10 मिनट की जानकारी आपके जीवन को बदल करके रख देगी। यदि आपकी जन्मपत्री में कोई ग्रह दूषित हो तो आप होली दहन के समय देसी घी में 2 लौंग, 1 बतासा, 1 पान का पत्ता, इन सभी वस्तु को होली जलने वाली आग में डाल देना है और अगले दिन उस राख को ला करके सर्वार्थ सिद्ध योग में, अब गूगल पे भी सर्च करके देख लेना कि holika dahan के समय और holika dahan के दिन सर्वार्थ सिद्ध योग कितने बजे है। holika dahan के सुबह, ठीक है, तो सर्वार्थ सिद्ध योग में इसे शुद्ध करके बहते जल में प्रवाहित कर देना है। होली की राख को सर्वार्थ सिद्ध योग में प्रार्थना करना है। इसके बाद शुद्ध जल में बहा देना है। तो यदि आपकी जन्म पत्रिका में कोई ग्रह दूषित है, आपको नुकसान कर रहा है, नुकसान करना बंद कर देगा। अग-, अगला उपाय है धन प्राप्ति का महा उपाय। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि इस होली के बाद आपके घर पर धन की वर्षा हो, माता lakshmi जी का आपको आशीर्वाद और वरदान मिल जाए, तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, होली वाले दिन ही lakshmi जयंती भी पड़ती है और lakshmi जयंती के दिन माता lakshmi जी की पूजा की जाए तो बहुत ही ज्यादा शुभ होता है। और अगर आप साक्षात माता lakshmi जी का आशीर्वाद प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको सिर्फ यह करना है कि holika dahan की राख आपको प्राप्त कर लेना है और उसको लाल कपड़े में रखकर मौली धागे से बांध लेना है और एक लाल पोटली बना लेनी है। 25 मार्च को जब आप पूरी तरह से होली खेल लें तो सूर्यास्त के बाद आपको अच्छी तरीके से नहा लेना है।
आपके घर का जो भी पूजा घर है, जहां पर भी माता lakshmi जी की कला चित्र रखी है, वहां पर इस holika dahan की राख की पोटली को आपको ले जाना है। सबसे पहले आपको पूजा घर पर एक घी का दीपक जलाना है। यह जो राख की पोटली आप लाए हैं, इस पोटली को अपने हाथ में पकड़ना है और माता lakshmi जी के बीज मंत्र का जाप आपको 11 बार करना है। माता lakshmi जी को 11 नंबर बहुत प्रिय है। बीज मंत्र है ओम महालक्ष्मी नमः। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, ओम महालक्ष्मी नमः। अब यह पोटली जिसमें राख रखी हुई है, यह अभिमंत्रित हो जाएगी। अब इस पोटली को आपको ले जाना है और अपनी अलमारी में, तिजोरी में, जहां पर आप पैसा, रुपया, सोना, चांदी अपना रखते हैं, घर का, वहां पर रख देना है। दोस्तों, यह पोटली माता lakshmi जी का वह आशीर्वाद आपके लिए बन जाएगी जो आपके जीवन में धन खींचने का काम करेगी। इस उपाय को रखने के बाद आपकी अलमारी नोटों से भर जाएगी। आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाएंगे। आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी और माता lakshmi जी के आशीर्वाद से आने वाले समय में आपको धन की इतनी ज्यादा प्राप्ति होगी जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। तो इस उपाय को करना मत भूलिएगा। और अगर आप माता lakshmi जी के सच्चे भक्त हैं तो तुरंत ही वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए माता lakshmi जी की जय। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपका भाग्य प्रबल हो जाए, आपके नवग्रह हमेशा आपका साथ दें, तो एक बात को समझ लीजिए। किसी भी व्यक्ति के जीवन के भाग्य का राहु केतु का जो नियंत्रण होता है वह भगवान विष्णु जी के हाथों में होता है और एक व्यक्ति का जो राहु केतु होता है वह उसके घर की छत पर वास करता है। तो सिर्फ आपको यह करना है कि 24 तारीख को आपको holika dahan की राख ले आना है और पीले कपड़े में बांधकर उस पीले कपड़े की पोटली बना लेनी है, क्योंकि पीला रंग भगवान विष्णु जी को बहुत ज्यादा प्रिय है। 25 मार्च को आपको सूर्यास्त होने के बाद अच्छी तरीके से नहा लेना है और पीले कपड़े पहन लेना है। आपके घर का जो भी पूजा घर है, जहां भी भगवान विष्णु जी की कला चित्र रखी हुई है, वहां पर जाना है। सबसे पहले घर के पूजा घर पर आपको एक घी का दीपक जला देना है। इधर पीले कपड़े में आपने जो holika dahan की राख को रखा है, इसको अपने हाथ में पकड़ना है और भगवान विष्णु जी के बीज मंत्र का जाप 11 बार आपको करना है। बीज मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। और इसी पीली पोटली को अपने घर की छत पर रख देना है और वहां से हटाना नहीं है। अगली होली को आपको यही उपाय वापस से करना है और पुरानी पोटली को बहती हुए नदी में परिवाहित कर देना है। इतना उपाय अगर आपने कर दिया तो यकीन मानिए दोस्तों, हमेशा आपका भाग्य आपका साथ देगा। भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से आपके नवग्रह आपका इस प्रकार से साथ देंगे, जिसके बाद आपको कामयाब होने से कोई नहीं रोक पाएगा।
दोस्तों, अगर आपके घर में रोज लड़ाई झगड़ा होता है, आपके घर के लोग एक दूसरे को देखना पसंद नहीं करते हैं, तो सिर्फ आपको यह करना है कि 24 तारीख को आपको holika dahan की राख को ले आना है और 25 तारीख को होली खेलने से पहले एक तांबे के लोटे में जल लेना है और उसी राख को इस जाल में मिलकर इसका छिड़काव घर के प्रत्येक सदस्य पर कर देना है। सिर्फ इतना उपाय आप कर लीजिए और यकीन मानिए दोस्तों, आपके घर में आपसी मतभेद बिल्कुल खत्म हो जाएगा और आपके घर में लोग मिलजुल के रहने लगेंगे। आपके घर पर कोई नकारात्मक शक्ति है उसका नाश हो जाएगा और आपके घर।